साथियों, पुरानी पेंशन बहाली को लेकर दी चेतावनी। प्रदेश के समस्त स्कूलों में शाला सिद्धि प्रोग्राम लागू करने की तैयारी। नवीन सत्र की शुरुआत के लिए होगी विशेष तैयारियाँ। गर्मी अधिक बढ़ी तो कक्षाओं का समय भी बदलेगा। नए शिक्षण सत्र के सालों से जमे बीआरसी हटाने पर विचार। कर्मचारियों ने गिनाए सरकार को प्रमोशन के विकल्प। सुझावों पर सरकार ने भी दिए सहमति के संकेत। इस प्रकार की पूरी खबर के लिए, लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए इस वीडियो में आप अंत तक बने रहें। दोस्तों, बिना समय गंवाए जानकारी को स्टार्ट करते हैं। पहली बड़ी खबर, पुरानी पेंशन बहाली को लेकर दी चेतावनी। शेष खबर 23 फरवरी 2020 की है। अटेवा पेंशन बचाओ मंच की ओर से रविवार को यहां टाउन हॉल में आयोजित विशाल पेंशन समागम में देवीपाटन और फैजाबाद मंडल जिलों के शिक्षकों और कर्मचारियों का जमावड़ा हुआ। इस समागम में जुटे कई संगठनों के नेताओं ने सरकार को पुरानी पेंशन बहाली को लेकर सीधी चेतावनी दी। संयुक्त संघों की ओर से कहा गया, अगर सरकार पुरानी पेंशन बहाली पर गंभीर नहीं होती है तो आर पार की लड़ाई होगी।
दोस्तों, जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। आपका लाइक करना और सब्सक्राइब करना ही हमारी मेहनत का फल है।
यहाँ समागम में पहुँचे नेताओं ने लोकहित में अपनी पुरानी पेंशन बहाली पर जोर डाला। चेतावनी दी कि कर्मचारी सरकार के रवैये से निराश हैं। कर्मचारियों के भविष्य के बारे में सरकार बिल्कुल भी नहीं सोच रही है। ऐसे में अब कर्मचारियों के सामने आंदोलन के सिवाय कोई दूसरा रास्ता बाकी नहीं बचा है। निजीकरण एवं पेंशन पर बड़े आंदोलन का ऐलान समागम में मुख्य अतिथि राष्ट्रीय पेंशन बहाली आंदोलन के राष्ट्रीय अध्यक्ष विजय बंधु ने कहा, निजीकरण व पेंशन के मसले को लेकर बड़ा आंदोलन किया जाए। दूसरी बड़ी खबर, प्रदेश के समस्त स्कूलों में शाला सिद्धि प्रोग्राम लागू करने की तैयारी। विशेष खबर 23 फरवरी 2020 की है, जो कि भोपाल से लगी है। राज्य शिक्षा केंद्र मध्य प्रदेश को शाला सिद्धि मामले में अव्वल बनाने की तैयारी कर रहा है। इसके लिए केंद्र ने अपने अफसरों को टीम बनाकर दिल्ली भेजी है। देश की राजधानी में शुरू हुए दो दिवसीय राष्ट्रव्यापी सम्मेलन में यह अधिकारी हिस्सा लेकर नई बारीकियां सीखेंगे। साथ ही राज्य शिक्षा केंद्र के अफसर दिल्ली पहुंचे, सम्मेलन में सीखेंगे नई बारीकियां। बता दें कि मौजूदा सत्र में प्रदेश के पच्चीस हजार मिडिल और प्राइमरी स्कूल में शाला सिद्धि कार्यक्रम चल रहा है। कुछ माह पूर्व छत्तीस हजार स्कूल और चयनित हुए, पर वहां पर यह कार्यक्रम लागू नहीं हो पाया है। अब भारत सरकार मध्य प्रदेश के समस्त प्राइमरी और मिडिल स्कूलों में यह प्रोग्राम शुरू कर रही है। इसके लिए दो दिवसीय सम्मेलन दिल्ली में शुरू हो रहा है। इस सम्मेलन में राज्य शिक्षा केंद्र से अफसरों की एक टीम रविवार को दिल्ली रवाना हुई है। यह टीम शाला सिद्धि प्रोग्राम को प्रभावी बनाने के नए तरीके सीखेगी। बता दें कि अभी तक शाला सिद्धि के मामले में भोपाल उत्कृष्ट रहा है। खासकर राजधानी के फंदा ब्लॉक की अकादमी और प्रशासनिक गतिविधियां सराही गई। राज्य शिक्षा केंद्र का भी कहना है कि प्रदेश की प्रत्येक शाला में बच्चों का बौद्धिक बल बढ़े, प्रशासनिक गतिविधियां भी अलग हटकर हो।
इस प्रकार की कोशिशें नवीन शिक्षण सत्र में रहेगी। काम से मुंह चुराते शिक्षकों पर रहेगी नजर। बच्चों की दक्षताओं पर फोकस करते राज्य शिक्षा केंद्र की नजर उन कामचोर शिक्षकों पर टिक गई है जो हमेशा से पढ़ाई से दूरी बनाए हुए हैं। कई शिक्षकों ने नियम कानून को समझाए। अब राज्य शिक्षा केंद्र ने साफ किया है कि शिक्षक और हेडमास्टर का कार्य व्यवहार संकुल प्राचार्य की रिपोर्ट पर तय होगा। यदि शिक्षक और हेडमास्टर स्कूल से गायब रहते हैं तो प्राचार्य को जवाब देना होगा। इसके लिए कलेक्टरों को पत्र लिखा जा रहा है। केंद्र के अनुसार राजधानी में ही दर्जनों ऐसे शिक्षक हैं जिन्होंने अरसों से बच्चों को पढ़ाया ही नहीं। अब ऐसे शिक्षकों को भी पूरा समय स्कूल में देना होगा, अन्यथा वह इसका खामियाजा उठाएंगे। दोस्तों, दो वर्षों से शाला सिद्धि का प्रोग्राम कागजों में चल रहा है और जहां पर लागू किया गया है उन स्कूलों का बच्चों के पढ़ाई का स्तर गिरा हुआ है, क्योंकि उन स्कूलों के शिक्षकों का आधा समय कागजी खानापूर्ति में लग जाता है। शाला सिद्धि के अंतर्गत स्कूलों में जो कमी है उसको ढूंढने में छः महीने लग जाते हैं और उन कमियों की पूर्ति कोई नहीं करता है। केवल साल भर स्वमूल्यांकन, बाह्य मूल्यांकन और उनकी कागजी खानापूर्ति चलती रहती है। साथियों, इस चैनल के माध्यम से मैंने अपना मत रख दिया है, आप भी अपने विचार व्यक्त करना न भूलें। तीसरी बड़ी खबर, नवीन सत्र की शुरुआत के लिए होगी विशेष तैयारियां। गर्मी अधिक पड़ी तो कक्षाओं का समय भी बदलेगा। विशेष खबर 23 फरवरी 2020 की है, जो कि भोपाल से लगी है। राज्य शिक्षा केंद्र अप्रैल से ही नवीन शिक्षण सत्र की तैयारियां पूरी ताकत झोंक रहा है। पहले ही दिन से जॉयफुल लर्निंग शुरू होगा। अधिकारियों का कहना है कि बच्चों को मनोरंजक शिक्षा के माध्यम से स्कूलों को आकर्षित किया जाएगा। अप्रैल से नियमित समय पर स्कूल खुलेंगे। यदि गर्मी का इसी तरह प्रकोप रहा तो कक्षाओं का समय बदला जाएगा। सत्र नियमित रूप से चलेगा। इन परिस्थितियों में कक्षाओं के समय बदलाव होगा ताकि बच्चों को परेशानियों का सामना नहीं करना पड़े। राज्य शिक्षा केंद्र के संचालक आयरिन सिंधिया का कहना है कि नवीन शिक्षण सत्र की पूरी तैयारियां हैं। इसके लिए नियमित रूप से अधिकारियों की बैठकें ली जा रही है। जिलों में परियोजना समन्वयक और जिला शिक्षा अधिकारियों को भी निर्देश दिए गए हैं कि वह प्रभावी तरीके से सत्र की शुरुआत करें। स्कूलों का आकर्षण बढ़ाया जाए। जिन शालाओं में रंग रोगन और साफ सफाई नहीं है तो इसकी बेहतर व्यवस्था करें। गर्मी को ध्यान में रखते हुए बेहतर शुद्ध पेयजल की व्यवस्था करने के निर्देश दिए हैं। मैदानी अधिकारियों का कहना है कि हर शाला परिसर में बालक बालिका मान से शौचालय, पानी और हवा का इंतजाम करना जरूरी है। राजधानी में सत्र की तैयारियां। राजधानी में नवीन शिक्षण तैयारियां युद्ध स्तर पर चल रही है। जिला परियोजना समन्वयक प्रभाकर श्रीवास्तव ने बताया कि पहले ही दिन से जॉयफुल लर्निंग के माध्यम से कक्षाएं लगाई जाएगी। कक्षाओं में खुशनुमा वातावरण बनाया जाए, इसके लिए हम लगातार बीआरसीसी और जन शिक्षकों से चर्चा कर रहे हैं। प्रभाकर श्रीवास्तव ने बताया कि राज्य शिक्षा केंद्र ने जो निर्देश दिए उसी के अनुसार स्कूलों का संचालन किया जाएगा। शिक्षकों को समय पर शालाओं में अपनी मौजूदगी दर्ज करवाना होगी। पहले ही दिन से स्कूलों के सघन निरीक्षण किए जाएंगे। चौथी बड़ी खबर, नए शिक्षण सत्र से सालों से जमे बीआरसीसी हटाने पर विचार किया जा रहा है। विशेष खबर 23 फरवरी 2020 की, जो कि भोपाल से लगी है। नवीन शिक्षण सत्र से राज्य शिक्षा केंद्र सिस्टम में बड़े बदलाव की तैयारी कर रहा है। जिन बीआरसीसी का प्रतिनियुक्ति कार्यकाल तीन साल से ज्यादा हो गया है, उन्हें हटाने पर विचार किया जा रहा है। इस प्रक्रिया पर केंद्र में मंथन चल रहा है। राज्य शिक्षा सेवा संगठन के बाद उठते विवादों को लेकर भी यह तैयारियां हो रही है। हालांकि यह मांग लगातार उठ रही है कि सभी बीआरसीसी पद समाप्त करके एईओ को जवाबदारी मिलनी चाहिए। बता दें कि प्रदेश में अधिकांश बीआरसीसी ऐसे हैं जिन पर वित्तीय अनियमितता की गंभीर शिकायतें हैं। ज़्यादातर बीआरसीसी तीन साल से अधिक का कार्यकाल पूरा कर चुके हैं। इस कारण प्रतिनियुक्ति कार्यकाल पूरा करने के बावजूद सालों से जमे बीआरसीसी को हटाने के लिए राज्य शिक्षा केंद्र हरकत में आ रहा है। सर्व शिक्षा अभियान शुरू होने के बाद राज्य में प्रतिनियुक्ति के रूप में बीआरसीसी का पद सृजित हुआ था। इन्हें रखने के अधिकार जिला कलेक्टरों को सौंपे गए थे, क्योंकि कलेक्टरों पर मिशन संचालक का दायित्व है, पर जो नियम है उसका अधिकांश जगहों पर ईमानदारी से पालन नहीं हुआ है। इस पद पर रहने के लिए पहली प्राथमिकता व्याख्याता को दी गई है। अगर लेक्चरर नहीं मिलता है तो फिर मौका मिडिल विभाग के हेडमास्टर को देना जरूरी है। शर्त यह है कि इन्हें पहले से आठवीं तक की कक्षाओं में पढ़ाने का बेहतर अनुभव होना चाहिए। बीआरसीसी प्रतिनियुक्ति सेवा में राज्य शिक्षा केंद्र लगातार जबरदस्त खामियां देख रहा है। अधिकारियों का कहना है कि पिछले पाँच सालों के आंकड़े बताते हैं कि बीआरसीसी ने मैदानी स्तर पर गंभीरता से आशाजनक कार्य नहीं किया है। बीआरसीसी ऐसे हैं जो जब से नियुक्त हुए हैं यथावत जमी। कई ऐसे भी हैं जो कि पहले बीएससी रहे, फिर अफसरों की हुजूरी कर बिना साक्षात्कार के बीआरसी पद प्रभार ले लिया है, जबकि इन्हें चार साल बाद मूल शाला में भेजना जरूरी है। आरोप है कि डीपीसी ने आर्थिक तालमेल बिठाकर ये खुली मनमानी कर रही, खासकर निजी स्कूलों की मान्यताओं को लेकर बीआरसीसी पर बड़ा दाग लगा है। कई स्कूल ऐसे हैं जो मान्यता देने योग्य नहीं, फिर भी उन्होंने मान्यता आवेदन अग्रेषित कर दिए। अफसरों में पनपी नाराजगी एक वजह यह भी है। पांचवी और आखिरी बड़ी खबर, कर्मचारियों ने गिनाए सरकार को प्रमोशन के विकल्प, सुझाव पर सरकार ने दी सहमति के संकेत। शेष खबर 21 फरवरी 2020 का है, जो कि भोपाल से लगाए। कानूनी उलझनों में फंसी शासकीय सेवकों की पदोन्नतियों को लेकर कर्मचारियों ने नया रास्ता निकाला है। इसके लिए विकल्प निर्धारित कर सरकार को सुझाव दिए हैं कि कर्मचारियों का दावा है कि सरकार इस पर सहमति भी देने की तैयारी कर रही है। मध्य प्रदेश तृतीय वर्ग शासकीय कर्मचारी संघ का कहना है, सरकार को प्रमोशन के तीन विकल्प गिनाए। पहला विकल्प यह है कि नई पदोन्नति नीति बनाई जाए। दूसरा विकल्प यह है कि वेतनमान के अनुरूप पदनाम दिए जाए। तीसरे में उच्चतम न्यायालय की अनुमति लेकर अंतिम आदेश होने की प्रतीक्षा में पदोन्नति प्रक्रिया प्रारंभ की जाए। द्वितीय विकल्प में अधिकारी कर्मचारी को लाभ होगा। मुख्यमंत्री से मांग की गई है कि नए पदोन्नति नियम बनाए जाकर शीघ्र प्रक्रिया प्रारंभ होना चाहिए। संघ के प्रदेश अध्यक्ष प्रमोद तिवारी ने कहा है कि सरकार ने इन विकल्पों पर सहमति के संकेत दे दिए हैं। तिवारी का कहना कि इस संबंध में मुख्यमंत्री से मुलाकात की गई थी। उन्होंने बताया था कि पदोन्नतियों पर प्रतिबंध होने के कारण कर्मचारियों को बड़ा आर्थिक नुकसान हो रहा है। बिना प्रमोशन का लाभ लिए कर्मचारी निरंतर रिटायर हो रहे हैं।
दोस्तों, वीडियो के इस टॉपिक पर अपने विचार व्यक्त करना ना भूलें। जाते जाते इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए व पास वाले बेल पर प्रेस कीजिए, जिससे जब भी वीडियो अपलोड किया जाएगा सबसे पहले आपको प्राप्त होगा। इस चैनल के अगर अदर वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी आपके सामने चल रहे हैं, उनको देखिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। Thank you.